Good morning all of you. आज नया चैप्टर स्टार्ट करें। चैप्टर का नाम है एंजाइम। क्या नाम है? And do you know what is the mean of enzyme? What is the mean of enzyme? Enzyme is a biocatalyst. Enzyme is a biocatalyst. हम जानते हैं कि कैटालिस्ट होता क्या है। क्या होता है कैटालिस्ट? कोई बताएगा उत्प्रेरक क्या होता है? कैटालिस्ट क्या होता है? कैटालिस्ट वो होता है जो किसी भी केमिकल रिएक्शंस को, क्लियर, उसकी स्पीड को क्या कर दे, बढ़ा दे या फिर उसकी स्पीड को कम कर दे, लेकिन खुद उस केमिकल रिएक्शन के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करता है। जैसे सबसे बढ़िया जो है वो हमारे पास में है कि वेजिटेबल ऑयल है हमारे पास, और वेजिटेबल ऑयल के अंदर हम लोग कौन सी गैस पास आउट करते हैं? हाइड्रोजन गैस पास आउट करते हैं in the presence of nickel, in the presence of nickel. और ये किसमें बदल जाता है? वेजिटेबल घी में, जिसको अपन क्या बोलते हैं? वनस्पति घी, और हमारी लैंग्वेज में डालडा घी बोलते ही नहीं बोलते। तो इसके अंदर जो ये हमारे पास जो निकल है वो निकल क्या है? एज ए कैटालिस्ट है, यानी उत्प्रेरक है। ये इसकी दोनों की रिएक्शंस को सरफेस एरिया प्रोवाइड करवाता है। क्या प्रोवाइड करवाता है? Surface area. उसी तरीके से एंजाइम जो है वो हमारी बॉडी के अंदर जो है वो किसका काम करते हैं? उत्प्रेरक का काम करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे शरीर के अंदर भी, क्योंकि हम तो पढ़ ही रहे हैं बायोकेमिस्ट्री, क्लियर, तो बायोकेमिस्ट्री इसका मतलब हमारी बॉडी के अंदर होने वाली रासायनिक अभिक्रियाएं, जैविक अभिक्रियाएं, तो उन जैविक अभिक्रियाओं को पूर्ण करने के लिए हमें क्या चाहिए? एंजाइम चाहिए। क्लियर। जैसे आपने सुना होगा, एक तो होता है एंटीजन और एक होता है antibody. Antigen and antibody. Antigen जो बाहर से आ रहा है, जिसको अपन कहते हैं पैथोजन, क्या बोलते हैं? पैथोजन, जिसमें बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, फंगस हो सकता है, कुछ भी एक्स वाई जेड पार्टिकल्स हो सकते हैं। और एंटीबॉडी जो हमारे शरीर के अंदर बनती है, ये जो एंटीबॉडी है इसको एक्टिवेट करने के लिए हमें क्या चाहिए? एंजाइम चाहिए। हमारी बॉडी के अंदर ये एंटीबॉडी जो एक्टिवेट होगी, डब्ल्यूबीसी इसका फॉर्मेशन करती है, और डब्ल्यूबीसी फॉर्मेशन करेगी तो एंटीबॉडी भी तो एक एंजाइम है जो अपने ऊपर एंटीजन को चिपका लेती है। की एंड लॉक कॉन्सेप्ट सुना होगा, ताल, ताला कुंजी सिद्धांत, की एंड लॉक कॉन्सेप्ट, ताला कुंजी सिद्धांत, जहां पर एंटीजन जो एंटीबॉडी जो है, या फिर हम बोल सकते हैं जिसको अपन एंजाइम जो है वो किसी भी पैथोजन को, जिसका उसका शेप होता है उस शेप के अनुसार अपना शेप लेकर के उसको चिपका करके और उसको क्या कर देती है, नष्ट कर देती है। ठीक है, लेकिन इसको भी, एंटीबॉडी को भी एक्टिवेट करने के लिए हमें क्या चाहिए? क्या चाहिए? उत्प्रेरक चाहिए। क्या चाहिए? और वो उत्प्रेरक कौन है? एंजाइम। कौन है?
ये एंजाइम के बारे में सबसे पहले किसने बताया? सबसे पहले हमारे पास 1856 के अंदर एडवर्ड बुकनर, इन्होंने हमें सबसे पहले बताया। क्लियर? हम कार्बोहाइड्रेट पढ़ के आ चुके हैं, हम लोगों ने प्रोटीन पढ़ लिया, हम लोगों ने लिपिड पढ़ लिया, तो आप लोगों ने कार्बोहाइड्रेट के अंदर सी ट्वेल्व है H twenty two O eleven plus का एच टू ओ, जब ये ब्रेक होता है तो आप लोगों ने देखा होगा कि सुक्रोज मान लेते हैं कि ये हमारे पास क्या है, सुक्रोज। जब ये सुक्रोज ब्रेक होता है तो क्या बनाता है, C six H twelve O six plus C six H twelve O six. ये कौन है और ये कौन है? फ्रक्टोज। कौन है? फ्रक्टोज। बेटा जी माल्टोज होता है वो, ठीक है। तो ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज। अब यहां पर ये ग्लूकोज जो है C six H twelve O six, ये जो ब्रेक होता है तो बनाता है C O two plus H two O, ठीक है। तो यहां पर भी तो इस रिएक्शन को भी तो एक्टिवेट करना पड़ेगा, तो यहां पर कौन सा एंजाइम काम आएगा? इन्वर्टेज। कौन सा एंजाइम? और यहां पर कौन सा आएगा? जाइमेज। इसी एंजाइम का सबसे पहले किसने खोज करी थी? एडवर्ड बुकनर ने, ठीक है। कि कब करी थी? 1856 के अंदर। लेकिन ये नहीं बता पाए कि जो ये चीज कर रहा है वो है कौन, वो है कौन। तो उसके बाद में हमारे पास 1926 के अंदर कौन आ गए? समनर भाई साहब आ गए। कौन आए? इन्होंने सबसे पहले यूरिपेज एंजाइम का खोज किया। किसका? यूरिपेज एंजाइम की डिस्कवरी करी, और वो भी कौन सी फॉर्म में? क्रिस्टलाइन फॉर्म में, यानी क्रिस्टलीय अवस्था के अंदर सबसे पहले यूरिपेज एंजाइम को खोजा, और इसी खोज के कारण इनको क्या दिया गया? नोबेल प्राइज दिया गया। क्या दिया गया? नोबेल प्राइज दिया गया। इन भाई साहब ने ही बताया कि जो एंजाइम होते हैं वो हमारे पास में कार्बनिक यौगिक होते हैं। क्या होते हैं? कार्बनिक यौगिक होते हैं, जिनका निर्माण पौधे तथा जंतुओं के शारीरिक ऊतकों के अंदर होता है। और ये जो है वो हमारी क्या करते हैं? जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं, ठीक है। तो ये प्रोटीन भी तो है, एंजाइम्स क्या होते हैं? प्रोटीन भी होते हैं। क्लियर? तो इन्होंने सबसे पहले इसके बारे में बताया। आ गया समझ में इतना? कोई दिक्कत है? अब जो है एंजाइमों का जो नोमेनक्लेचर है, या हम बात कर सकते हैं कि नामकरण, लेकिन हमने एक वर्ड यूज किया ऑर्गेनिक। क्या वर्ड है? यानी कार्बनिक। और एक होता है इनऑर्गेनिक, जिसको बोलते हैं अपन अकार्बनिक। हमने एंजाइम को बोला कि ये एंजाइम जो है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जबकि हमारे पास उत्प्रेरक जो होते हैं वो क्या होते हैं? इनऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है? ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो किसी एक विशिष्ट रासायनिक अभिक्रिया की ही क्रियाशीलता को क्या कर देते हैं? प्रभावित करते हैं, जबकि हमारे पास जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड है ये सबकी करते थे, जो भी आएगा प्रसाद लेकर के जाएगा, मतलब जिस कोई भी इसके संपर्क में आएगा उसकी क्या कर देंगे, ये एक्टिविटी को ब्रेक कर देंगे, और ये जो है वो अपने विशिष्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो तो एंजाइम के बारे में लिखिए सबसे पहले। एंजाइम के बारे में सबसे पहले किसने बताया? 1856। कब बताया? एडवर्ड बुकनर। एडवर्ड बुकनर ने सर्वप्रथम, कहां मिला ये ये एंजाइम कहां मिला हमें? जाइमेज एंजाइम। ये जाइमेज एंजाइम मिला हमें खमीर में, जिसको अपन बोलते हैं ना यीस्ट। सर्वप्रथम खमीर में, खमीर में एंजाइम की क्या करी? खोज की। और खमीर का जो ये रस है, खमीर का जो ये रस है, इसने सर्व सबसे पहले इफेक्ट किसके ऊपर दिखाया? अंगूर के ऊपर। और अंगूर का क्या कर दिया इसने? अंगूर के रस का किण्वन कर दिया, जिसके कारण इन्होंने इसको क्या नाम दिया? जाइमेज नाम दिया। क्या नाम दिया इस रस को? जाइमेज। ठीक है, एंजाइम की खोज की तथा इसे जाइमेज नाम दिया, जाइमेज नाम दिया। ये जो जाइमेज एंजाइम है इसने अपनी सर्वप्रथम रिएक्टिविटी दिखाई अंगूर के रस के ऊपर। क्लियर? नेक्स्ट देखिए कि यहां पर ये जो एंजाइम है, एंजाइम है ये किससे मिलकर के बना हुआ है? दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, एक तो प्लस इन और दूसरा कौन सा? जाइम। इनका मतलब क्या होता है? अंदर। क्या होता है? और जाइम का मतलब क्या होता है? खमीर। इन्होंने ही बताया था सबसे पहले, ठीक है, कि इनका मतलब तो अंदर और जाइम का मतलब खमीर, यानी खमीर के अंदर पाए जाने वाले रस को इन्होंने क्या नाम दिया? एंजाइम नाम दिया। खमीर के अंदर उपस्थित रस को एडवर्ड बुकनर ने सर्वप्रथम क्या नाम दिया उन्होंने? जाइमेज, क्योंकि जाइम है ना ये, इसी से मिलकर बना, इसलिए इन्होंने इसको जाइमेज कह दिया। क्या कह दिया बुकनर ने? सर्वप्रथम एंजाइम कहा एवं इसे जाइमेज नाम दिया गया। तो सबसे पहले डिस्कव-, डिस्कवरी कौन से एंजाइम की हुई? जाइमेज की हुई। कौन से में की? जाइमेज एंजाइम की डिस्कवरी हमारे पास सबसे पहले हुई। नेक्स्ट जो है वो हमारे पास आए 1926 के अंदर समनर नाम के वैज्ञानिक, जिन्होंने सर्वप्रथम यूरिपेज एंजाइम की खोज करी क्रिस्टलीय रूप में, जिसके लिए उन्होंने, उन्हें क्या दिया गया? नोबेल पुरस्कार दिया गया। 1926 में वैज्ञानिक समनर, समनर ने यूरिपेज एंजाइम, यूरिपेज एंजाइम की खोज की एवं इसे कौन सी अवस्था में प्राप्त किया? क्रिस्टलीय फॉर्म में, एवं इसे क्रिस्टलीय अवस्था में प्राप्त किया, प्राप्त किया। इस हेतु इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया, नोबेल पुरस्कार दिया गया। ठीक है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट है इसकी डेफिनेशन कि what is the definition of enzyme. क्या परिभाषा हो गई इसकी कि एंजाइम कार्बनिक यौगिक होते हैं जो समस्त पौधे एवं जीवित प्राणियों के ऊतकों में उपस्थित होते हैं, जो जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं में प्रोटीन उत्प्रेरक या एंजाइम के रूप में काम में आते हैं। तो लिखिए, एंजाइम वे कार्बनिक यौगिक होते हैं, एंजाइम वे कार्बनिक यौगिक होते हैं जिनका संश्लेषण जिनका संश्लेषण पेड़ पौधों एवं जंतु उत्तकों में होता है, जंतु उत्तकों में होता है एवं ये जैविक क्रियाओं में, जैविक क्रियाओं में किसका काम करते हैं? प्रोटीन उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, प्रोटीन उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, प्रोटीन उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। ठीक है, अब देखिए हमारे पास कि अब हमारे पास बात आती है कि ये एंजाइम जो है वो हमें कहां से मिलते हैं। ठीक है, तो सबसे बढ़िया बात है कि एंजाइम नाम से ही पता पड़ता है कि हमारे पास एक एंजाइम है लाइपेज एंजाइम, जो एंजाइम हमें सिर्फ और सिर्फ उन्हीं पौधों से प्राप्त होगा जिन पौधों के अंदर क्या होंगे, तेल, तेल होगा या जिनके अंदर तेल प्राप्त करने वाले बीज होंगे। क्लियर? तो लिखिए एंजाइम की प्राप्ति, एंजाइम की प्राप्ति, एंजाइम कहां से प्राप्त होते हैं? क्लियर? तो इसके अंदर एंजाइम का संश्लेषण, एंजाइम का संश्लेषण पेड़ पौधे, पेड़ पौधों एवं जीवित ऊतकों, जीवित ऊतकों में होता है। ठीक है, अब सीधा सिंपल मैं लिख देता हूं लाइपेज एंजाइम, लाइपेज एंजाइम, ये लाइपेज एंजाइम कहां पाया जाता है? तेलीय पौधों के बीजों में। ठीक है, दूसरा हमारे पास में कौन सा है? पेप्सिन, पेप्सिन एंजाइम, ये किसमें होता है? जठर रस में। किसमें उपस्थित रहता है? जठर रस के अंदर।
ठीक है, आप लोग अपने को सबको पता है कि हमारे मुंह के अंदर क्या होती है, लार यानी सलाइवा, क्लियर। और सलाइवा होता है तो सलाइवा में कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है, टाइलिन एंजाइम। कौन सा एंजाइम होता है, टाइलिन। तो एक नाम और आ गया हमारे पास, टाइलिन एंजाइम। किसमें उपस्थित होता है, मानव लार में, जिसको अपन कहते हैं क्या, अरे क्या बोलते हैं मानव लार को, स्लाइवा। क्या बोलते हैं, स्लाइवा। और ये स्लाइवा का सिक्रेशन कहां होता है, स्लाइवरी ग्लैंड के द्वारा होता है। ठीक है, बाकी कुछ और एंजाइम है, जैसे पपाया के अंदर कौन सा एंजाइम होता है, अंजीर में कौन सा एंजाइम होता है, ये हम थोड़ा आगे देखेंगे क्लासिफिकेशन के दौरान। तो अब देखिए कि ये जो एंजाइम है आपके नाम से पता है कि पेप्सिन, लाइपेज, टाइलिन, ये जो लाइपेज एंजाइम है ये सिर्फ उन्हीं पौधों के अंदर प्राप्त होगा जिन पौधों से हमें क्या प्राप्त होता है, तेल प्राप्त होता है, जैसे सरसों, मूंगफली, क्लियर, अरंडी, इन सब के अंदर हमारे पास क्या मिलता है, हमें तेल मिलता है। तो उनके जितने भी तेल होंगे उन सब में लाइपेज एंजाइम प्रेजेंट होगा। दूसरा पेप्सिन एंजाइम, ये कहां पाया जाता है, जठर रस बोला जाता है, जठर रस यानी छोटी आंत के अंदर पाया जाता है ये। और ये छोटी आंत का जो अपना, अ, मीडियम कौन सा होता है, अम्लीय मीडियम या क्षारीय मीडियम, अम्लीय मीडियम। और ये अम्लीय मीडियम को बदल देता है क्षारीय मीडियम को, क्योंकि छोटी आंत के अंदर जो है वो ऑलरेडी अम्लीय मीडियम प्रेजेंट होता है, ठीक है। और जब खाना जो है वो हमारे पेट से यानी उधर से जाएगा कहां पर, छोटी आंत में, तो वो और ज्यादा एसिडिक हो जाएगा, क्योंकि वहां पर भी तो पड़ा बैठा हुआ है, ठीक है। हमारी बॉडी के अंदर जो है एचसीएल प्रेजेंट होता है, वो एसिडिक होता है, वो खाना और ज्यादा एसिडिक हो जाएगा और जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो वहां पर खुद में एसिड है और एसिड और मिला और ज्यादा एसिडिक मीडियम क्रिएट हो जाएगा। तो उसको क्या करने के लिए, कम करने के लिए जठर रस में कौन बैठता है, पेप्सिन एंजाइम जो है वो बैठता है, जो हमारे अम्लीय माध्यम को क्षारीय माध्यम में बदल देता है। लार के अंदर टाइलिन एंजाइम होता है, ये टाइलिन एंजाइम अम्लीय होता है। क्या होता है, अम्लीय, जिसके कारण हमारे जब हम खाना खाते हैं तो इतने स्मॉल बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे मुंह में चले जाते हैं, उनको पहले ही वहां पर क्या कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है, ठीक है। इसीलिए तो जब हम खाना खा रहे होते हैं तो हमारे मुंह के अंदर ऑटोमेटिक जो है नाम से ही लार आना स्टार्ट हो जाती है। होती है नहीं होती है? होती है। अभी आपको बोल दिया जाए कि आपके लिए गुलाब जामुन आ रहे हैं, ठीक है, तो आपके सबके इधर से लार चालू हो जाएगी। क्या आज तो न, मतलब एक कल्पना करते ही स्टार्ट हो जाती है लार। इसका मतलब क्या है कि वो हमारे मुंह जो है उसकी मीडियम को क्या करना चाहती है, एसिडिक बनाना चाहती है, ताकि यदि कोई भी बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर इंजेक्ट करे तो वो वहीं पर क्या हो जाए, खत्म हो जाए। ओसोफेगस, ये वाला पार्ट, ये भी एसिडिक होता है। Then उसके बाद में खाना कहां चला जाता है, स्टोमक के अंदर। स्टोमक भी क्या होता है, एसिडिक होता है। तो ये तीन तीन जगह एसिडिक मीडियम होगा तो बैक्टीरिया कहां जीवित रहेगा भैया, होगा क्या? चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि ये जो एंजाइम है इनकी डेफिनेशन अपन ने देखी कि ये कार्बनिक होते हैं, तो हमारे पास में इन एंजाइम और अकार्बनिक उत्प्रेरकों के अंदर अंतर क्या होता है वो भी देख लेते हैं थोड़ा सा। तो लिखिए एंजाइम एवं अकार्बनिक उत्प्रेरकों में अंतर। Write the difference between enzyme and inorganic catalyst. ठीक है, तो इसके अंदर डिफरेंस क्या होगा कि आपके पास में जो अकार्बनिक उत्प्रेरक है वो सभी रासायनिक अभिक्रियाओं में पार्टिसिपेट कर लेते हैं, प्रत्येक रासायनिक अभिक्रिया में, लेकिन एंजाइम जो है वो किसी एक विशिष्ट रासायनिक अभिक्रिया के अंदर ही भाग लेता है। तो लिखिए इसके अंदर अकार्बनिक उत्प्रेरक, अकार्बनिक उत्प्रेरक, ये अकार्बनिक उत्प्रेरक समस्त रासायनिक अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित कर सकते हैं, समस्त रासायनिक अभिक्रियाओं को अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं, करते हैं, परंतु एंजाइम केवल विशिष्ट रासायनिक अभिक्रियाओं, केवल विशिष्ट रासायनिक अभिक्रिया अभिक्रिया में उत्प्रेरक का कार्य करता है, उत्प्रेरक का कार्य करता है। जैसे, जैसे क्या हुआ कि यदि हमें सुक्रोज को ब्रेक करना है तो हमें एंजाइम चाहिएगा इन्वर्टेज। कौन सा एंजाइम चाहिएगा? इन्वर्टेज। वही एक ऐसा एंजाइम है जो सुक्रोज को ब्रेक करेगा। यदि अपन चाहे कि जाइमेज एंजाइम ब्रेक कर दे तो वो ब्रेक नहीं कर पाएगा। तो लिखिए यहां पर सी ट्वेल्व है H twenty two O eleven plus H two O, ये कौन है? सुक्रोज। और यहां पर कौन सा एंजाइम काम आएगा? इन्वर्टेज एंजाइम। कौन सा एंजाइम? और ये किसमें ब्रेक करेगा? C six H twelve O six plus C six H twelve O six, that one is glucose and the other one is fructose.
ठीक है, और then C six H twelve O six, ये है ग्लूकोज। ये हमारे पास ऑक्सीजन की प्रेजेंस होगी जहां पर जाइमेज एंजाइम काम आएगा। कौन सा एंजाइम? ये बनाएगा C O two plus H two O. तो ये क्या बनाएगा? C O two plus H two O. ये जो है ये फिक्स है कि इन्वर्टेज एंजाइम और जाइमेज एंजाइम ही काम आएंगे, यहां पर कोई दूसरे एंजाइम जो है वो वर्क नहीं करेंगे। जैसे कि हमारे पास माल्टोज है और माल्टोज को ब्रेक करने के लिए मुझे क्या चाहिए? माल्टेज एंजाइम चाहिए। लैक्टोज है, लैक्टोज को ब्रेक करने के लिए मुझे लैक्टेज एंजाइम चाहिए। क्लियर? तो ये हमारे पास फिक्स हो चुके हैं कि यही एंजाइम वहां पर काम आएंगे। हो गया। नेक्स्ट इसके अंदर सेकंड पॉइंट है अकार्बनिक उत्प्रेरक। अब देखिए कि यदि कोई भी उत्प्रेरक जो है वो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेगा तो उसमें कुछ ना कुछ तो टूटेगा, क्लियर, या उसमें कुछ ना कुछ बदलाव होगा। तो बदलाव होगा तो अकार्बनिक उत्प्रेरकों को पुनः प्राप्त किया जा सकता है, जबकि हमारे पास एंजाइम्स को पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता। इसीलिए हमारी बॉडी के अंदर लगातार एंजाइम्स का फॉर्मेशन होता रहता है, नए नए एंजाइम्स बनते रहते हैं। जैसे एक बार यदि पेप्सिन एंजाइम का एक मॉलिक्यूल टूट गया तो उसे दोबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता, दोबारा उसका दूसरे ही पेप्सिन एंजाइम के अणु का निर्माण होगा। तो अकार्बनिक उत्प्रेरक को अभिक्रिया के पश्चात अभिक्रिया के पश्चात बदलाव होने पर बदलाव होने के बाद पुनः प्राप्त किया जा सकता है, पुनः प्राप्त किया जा सकता है, परंतु एंजाइम में बदलाव होने के बाद बदलाव होने के बाद बदलाव होने के बाद पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता, पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता। अतः शरीर में अतः शरीर में लगातार एंजाइम्स का निर्माण होता रहता है, एंजाइम का निर्माण होता रहता है। टाइलिन एंजाइम लार में प्रेजेंट होता है, इसीलिए हमारी लार जो है वो लगातार, सलाइवा जो है वो लगातार क्या होता रहता है, बनता रहता है। क्लियर है? क्यों? क्योंकि एक बार यदि सलाइवा बनना बंद हो चुका, बंद होना बंद हो जाएगा तो आपके पास टाइलिन एंजाइम का फॉर्मेशन नहीं होगा। क्लियर? और जब टाइलिन एंजाइम का फॉर्मेशन नहीं होगा तो हमारा जो मुंह है उसकी पीएच को कौन मेंटेन रखेगा? भाई हमारे मुंह की पीएच को कौन मेंटेन रखेगा? इसीलिए लगातार सलाइवा का फॉर्मेशन होता रहता है। एक बार एंजाइम बना तो उसका मॉलिक्यूल दोबारा से प्राप्त नहीं किया जा सकता। क्लियर? चलिए नेक्स्ट अपने पास में है एंजाइम का नामकरण। अगला हेडिंग डालिए, नोमेनक्लेचर ऑफ एंजाइम, एंजाइम का नामकरण। हाँ जी, एंजाइम के नामकरण के लिए हम एंजाइम के नाम के आगे क्या लगा देते हैं? एस, ए एस ई, क्या लगा देते हैं? फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा हूं? अरे एंजाइम के नाम के आगे क्या लगा देते हैं? एस। जैसे सुक्रेज है, माल्टेज है, लैक्टेज है, तो सबके नाम के आगे क्या लगते हैं इंग्लिश में? एस लगाते हैं, नहीं लगाते? तो पहला पॉइंट है एंजाइम के नाम के अंत में एस लगाया जाता है, एस लगाया जाता है। जैसे ये है हमारे पास सुक्रोज, ये माल्टोज, दूसरा कौन सा है? लैक्टोज। सुक्रोज से क्या बना? सुक्रेज। माल्टोज से क्या बना? माल्टेज। और लैक्टोज से क्या बना? Lactase. Sucrase, sucrase, maltase, lactase. देखिए सबके नाम के आगे क्या लगा हुआ है? एस लगा हुआ है, ए एस ई। हो गया। नंबर दो, कुछ एंजाइमों का जो नामकरण है वो हम उसके सबस्ट्रेट के नाम के आशा आधार पर लगाते हैं। जैसे कि हमारे पास में है लैक्टोज, क्या है? लैक्टोज। तो वो लैक्टिक अम्ल में से हाइड्रोजन को हटा देता है। क्या हटा देता है? लैक्टोज में से हाइड्रोजन को हटा देता है, तो हमने उसका नाम दे दिया लैक-, आ, लैक्टिक अम्ल डीहाइड्रोजिनेज। डीहाइड्रोजिनेज, डी का मतलब होता है हटाना, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट लिखिए, कुछ एंजाइम, कुछ एंजाइमों का नाम सबस्ट्रेट के नाम के आधार पर दिया जाता है, सबस्ट्रेट के नाम के आधार पर दिया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हमारे पास लैक्टिक अम्ल डिहाइड्रोजिनेज, लैक्टिक अम्ल डिहाइड्रोजिनेज, ये क्या करता है? ये लैक्टिक अम्ल में से हाइड्रोजन को हटा देता है। यह लैक्टिक अम्ल में से हाइड्रोजन को हटा देता है, लैक्टिक अम्ल में से हाइड्रोजन को हटा देता है। नेक्स्ट है, कुछ एंजाइमों का नामकरण उनके मूल नाम के आधार पर दिया जाता है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट, कुछ एंजाइमों का नामकरण उनके मूल नाम के आधार पर दिया जाता है। जैसे पपीता को क्या कहते हैं? पपाया। क्या बोलते हैं? तो इसके एंजाइम का नाम क्या हो गया? पपाइन। क्या नाम हो गया? ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास अंजीर। अंजीर को हम क्या कहते हैं? फाइकस। क्या बोलते हैं? तो इसके एंजाइम का नाम क्या हो गया? F I C I N, ficin. क्या नाम हो गया इसका? फाइसिन। क्लियर। और कुछ एंजाइम जो होते हैं जिनके नाम परंपरागत होते हैं, जैसे अपने पास में है रेनिन, ठीक है, दूसरा है टाइलिन है, पेप्सिन है, रेली-, रेनिन है, ट्रिप्सिन है, ये उनके परंपरागत नाम होते हैं। तो लास्ट वन है अपने पास में कुछ एंजाइमों के नाम परंपरागत परंपरागत होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अपने पास में क्या है, लाइसिन, रेनिन, ट्रिप्सिन, क्या हो गया, हाँ लाइसोजाइम, लाइसोजाइम आदि। ये जो है वो कुछ एंजाइम जो है उनका नामकरण फिक्स होता है। क्लियर आ गया समझ में? क्लियर है यहां तक? नेक्स्ट अपने पास में एंजाइमों के प्रकार, ठीक है, जो हम नई क्लास के अंदर देखेंगे। एंजाइमों के प्रकार कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, सरल एंजाइम और जटिल एंजाइम। दूसरा एंजाइमों का वर्गीकरण भी अपन देखेंगे, जिसके अंदर अलग-अलग प्रकार के एंजाइम होंगे। जैसे कुछ एंजाइम जो है वो ऑक्सीकरण और अपचयन में भाग लेते हैं तो वो क्या कहलाते हैं, कुछ एंजाइम जो है वो उत्प्रेरक के रूप में काम करते हैं तो उनको क्या कहते हैं, कुछ एंजाइम जो है वो अलग-अलग प्रकार की क्रियाओं के आधार पर होता है तो उन्हें हम क्या कहते हैं। तो नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। Good bye, take care.